है। उसी तरह से ये भी ये ट्रेंडिंग मूव, सो इसमें ज़्यादा बड़ी, आप ज़्यादा बड़ा पॉइंट लेके नहीं चलते हैं। मैं इसमें 70 से लेकर के 150 पॉइंट के बीच का टारगेट मैं सोच के चलता हूँ कि ये पॉइंट हमें आसानी से मिल जाते हैं। और यही चीज़ें जब एक्सपायरी के दिन मिलती है तो फिर धमाका हो जाता है, क्योंकि 70 से 100 पॉइंट एक्सपायरी के दिन का मतलब कि पैसा डबल आपका। तो 220 को अप्लाई करते हैं हम लोग। तो यहाँ पे देखिए 220 मैंने अप्लाई किया था, एक्सपायरी वाले दिन ही अप्लाई किया था, यानी कल परसों के सेशन में ही अप्लाई किया था हमने यहाँ पे। तो ये इसको ध्यान से देखिएगा, दो चीज़ें ध्यान ध्यान रखना पड़ता है यहाँ पे। पहले तो अगर कोई रेंज बनी हुई है ना, जैसे ये रेंज बनी हुई ना, कंटिन्यू मार्केट यहाँ पे क्या कर रहा, होल्ड कर रहा था एक्सपायरी के दिन में, ये धीरे धीरे करके ऊपर जा रहा है, ये यहाँ पे इसने एक रेंज बना दी थी, इस रेंज को ऊपर करके गया।
हम्म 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 जी।
तो दो कंडीशन होती, या तो इस रेंज के ऊपर ये टू ट्वेंटी बनता तो करते, या इस रेंज के आसपास नीचे की साइड में कहीं पे आके बनता तो हम करते। अगर ये इस रेंज के नीचे जाके करता और इस रेंज के बीच में करता, देखिए यहां से और यहां के बीच में बनता तो मैं नहीं करता है, हाँ यहां से यहां के बीच में बनता है, क्योंकि यहाँ पे ये सपोर्ट का काम करे, सपोर्ट का काम करेगा, ये रेजिस्टेंस का काम कर रहा है।
कोई कैंडल बनता आप। हम्म
अभी हम क्या कर रहे हैं, रेजिस्टेंस से ऊपर है, तो यहाँ पे ये कैंडल जो है वो नाइन टू ट्वेंटी की कैंडल है, एक्सपायरी वाले दिन की।
हम्म हम्म ठीक है।
एक्सपायरी वाले दिन में ये टू ट्वेंटी हमने किया था और अपने टेलीग्राम में भी अपडेट किया हुआ था ये। तो यहाँ पे ये टू ट्वेंटी की कैंडल यहाँ पे बनती है, तो यहाँ पे कुछ नहीं, सीधा सीधा इसी कैंडल का लो एसएल होता है।
हम्म
ज़्यादा बड़ा ऐसा नहीं, कभी 35 पॉइंट का मिलता है, कभी 40 पॉइंट का मिलता है, कभी 50 पॉइंट का मिलता है, कभी कभी 20 पॉइंट का ही एसएल मिलता है आपका।
तो हम कैंडल का हाई ब्रेक होते एंट्री कर लेंगे।
बिल्कुल जैसे आपको हाई दिख रहा है कि मान लीजिए अगर 42,122 है, तो जैसे ही ये 123 हो आपको ट्रेड ले लेना है।
ओके।
सोचना नहीं है कि ये 10 पॉइंट ऊपर चला जाए, 20 पॉइंट ऊपर चला जाए तब मैं लूंगा। और जैसे ही अगर इस कैंडल का लो मान लीजिए forty two thousand two forty two thousand one hundred twenty है, तो जैसे ही ये 19 या 18 आए आपको ट्रेड कट कर देना है। इमोशन नहीं रखना है यहाँ पे, बस
ये ये बाइंग हमने क्या देख के करी है?
सिर्फ ये कैंडल का मूव आता है।
हम्म
220 के बाद कैंडल होती है ना, उसका मूव देता है। मैंने बहुत सारी 220 भी देखा, 2 बजे भी देखा, मैं बहुत सारी चीजें, मैं बोला ना, मैं बैक टेस्ट करके प्रैक्टिस करते सेल इसलिए नहीं किया क्योंकि हाई ब्रेक कर रहा ना।
नहीं, हमने बाय क्यों किया, हमने सेल क्यों नहीं किया?
अब इस कैंडल का हाई या लो
अच्छा, अगर वो लो ब्रेक करता तो मैं पुट खरीदता ना फिर।
तो तो सेल करता मैं वहां पे।
हाँ
हाँ, तो दो कंडीशन, बस इस कैंडल का हाई ब्रेक करे तो बाइंग करना है, और इस कैंडल का लो ब्रेक करे तो हमें सेल करना है,
राइट। तो बस उसी कैंडल को देख रहा हूं मैं।
बस उसी कैंडल को देखा। बाकी पीछे
इसकी एक्यूरेसी कितने परसेंट जा रही है सर आपकी?
इसकी एक्यूरेसी आपको मिलेगी 70 से लेकर के 85% के बीच में।
बहुत है।
कंटिन्यू करेंगे इसको। अब दूसरी चीज एक्यूरेसी का मतलब देखिए, एक्यूरेसी का मतलब ये ये भी होता है, अगर मान लीजिए कि
ये हर दिन के लिए है, ये एक्सपायरी के लिए है?
नहीं नहीं, ये एवरी डे के लिए, एवरी डे के लिए बस कुछ कंडीशन है, वो कंडीशन को फुलफिल करेगा तब।
एवरी डे वो कंडीशंस बताइए सर।
हाँ, वो कंडीशन बता, पहले एक चीज बताता हूँ, ये seventy five, seventy percent, eighty five percent इसका मैं वो बताता हूँ। देखिए क्या होगा ना, कि अगर मान लीजिए हमने एक ट्रेड लिया, ठीक है, उस ट्रेड का एसएल बीस परसेंट है और इस ट्रेड ने डेढ़ सौ परसेंट का रिटर्न दे दिया, मतलब डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर गया, लेकिन इसके बाद के छह ट्रेड अगर बीस बीस पॉइंट के एसएल लेते हैं तो आप क्या बोलेंगे कितने परसेंट ये स्टडी चल रही है, इसका सक्सेस रेट क्या है?
हम्म। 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 हम्म।
क्योंकि छह एसएल होने के बाद में भी आपके कितने पॉइंट गए, अभी सिर्फ 120 पॉइंट गए ना।
राइट।
तो मेरा कहने का मतलब ये है, सक्सेस रेट का मतलब मेरे से ये है कि आपका जो एंट्री है और जो एसएल के बीच का डिफरेंस है ना, वो बहुत कम यहाँ पे होता है, जबकि मूवमेंट आपको बहुत अच्छा मिलता है यहाँ पे।
राइट।
और यहाँ पे मैं तभी निकलता हूं जब ये पिछली कैंडल का लो, यानी कोई ग्रीन कैंडल बनी है, इस ग्रीन कैंडल का लो ब्रेक करेगा तब, इस रेड कैंडल पे मैं नहीं निकलूंगा इसमें, क्योंकि हमारे पास टाइम कम है।
हम्म। ओके।
ये अब ये थोड़ी देर क्या होगा, मार्केट ट्रेंड दे देगा, ये हमेशा मार्केट करता है, मार्केट की ये कंडीशन दो बजे के बाद एक ट्रेंडिंग मूव इसमें मार्केट में आएगा।
हम्म।
तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, इसको कॉल बाइंग करूंगा। यहाँ पे जो भी कॉल होगी एट the, एक चीज ध्यान रखना, हमेशा एट द मनी ही लेना, क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं है यहाँ पे।
हम्म।
तो बहुत सारे लोग गलती यहाँ पे क्या करेंगे, इकतालीस चार सौ चल रहा तो यहाँ पे ले लेंगे इकतालीस सात सौ का, तो ये मूवमेंट नहीं मिलेगा, इकतालीस छह सौ का ये मूवमेंट नहीं मिलेगा, आपको इकतालीस चार सौ वाला ही लेना है, एट द मनी ही लेना है।
हम्म। हम्म। या इन द मनी ले लो।
तो हाँ, इन द मनी, वही चार सौ वाला इन द मनी हो गया, चार सौ पचास चल रहा तो चार सौ वाला ले लो आप, पाँच सौ वाला भी मतलब चार सौ पचास वाला ले लो, अगर चार सौ के पास चला तो चार सौ वाला ही आप लो।
हम्म। हम्म। हाँ ठीक है। हम्म। हम्म।
हमेशा एट द मनी ले लो या इन द मनी ले लो बस, लेकिन आउट द मनी बिल्कुल मत जाओ, क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं है।
राइट।
ये पंद्रह बीस मिनट भी अगर रुक गया वहीं पे ना तो थोड़ा सा प्रीमियम डाउन हो जाता है, लेकिन ये ट्रेंडिंग होता है, ज्यादातर ये ट्रेंडिंग ही आपको मिलेगा, एवरीडे आपको ट्रेंडिंग ही मिलेगा वहां से।
राइट।
और एसएल लेगा तो बीस से तीस पॉइंट से ज्यादा का एसएल नहीं लेगा यहाँ पे। कंडीशन यहाँ पे सिर्फ एक चीज ध्यान रखनी है कि अगर ये किसी रेंज में बन रहा हो, जैसे ये रेंज है ना, अगर इसी किसी रेंज के अंदर में ही बन रहा, अगर मान लीजिए ये कैंडल हमें सेल साइड में जानी होती, ये लो को ब्रेक करता तो मैं यहाँ पे ट्रेड नहीं लेता।
हम्म।
क्यों नहीं लेता? क्योंकि ये रेंज थी, नीचे ये सपोर्ट बन रहा था ना, तो दस पॉइंट बाद ये सपोर्ट है, मैं दस पॉइंट के लिए रिस्क ही लूंगा, तो यहाँ पे ट्रेड नहीं लूंगा।
हम्म।
हमेशा इसके लिए ओपन जगह चाहिए होगी। मैं पीछे चार्ट कुछ दिखाता हूँ, उससे समझ में आएगा आपको।
जी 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 जी। इसके मल्टीपल एग्जांपल्स लेने पड़ेंगे।
हाँ,
जी।
अब यहाँ पे हम वापस यहाँ पे टू ट्वेंटी देखते हैं, ठीक है। ये दो, दो पंद्रह और ये दो भी इसकी कैंडल है, ये वाली, ये दो भी इसकी कैंडल है हमारी, ठीक है।
हम्म।
इस कैंडल का जो हाई है वो लगा है यहाँ पे forty one nine zero seven का,
ये दो पच्चीस पे क्लोज हो गई हमारी।
नहीं ये, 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 ये कैंडल, ये हाँ, ये कैंडल दो बीस की है, तो ये एंट्री वाली कैंडल है।
ये है सर फिर। हाँ मैं वही कह रहा था। हम्म।
ये कैंडल है, इस कैंडल का हाई है नाइन ट्वेल्व का, ठीक है।
हम्म।
और इस कैंडल का जो लो लगा है वो लगा है एट फोर्टी फोर का, यानी हाई लो का डिफरेंस देखेंगे आप यहाँ पे तो कितने पॉइंट का है, सोलह पॉइंट इधर और बारह पॉइंट इधर, यानी कितना अट्ठाईस पॉइंट का यहाँ पे एसएल बनेगा।
जी। जी।
जिस साइड पे भी जाए अट्ठाईस पॉइंट का एसएल बनेगा।
राइट।
तो यहाँ पे ये ब्रेक कहाँ पे कर रहा है, नीचे की साइड में।
हाँ नीचे की साइड किया है, नहीं ब्रेक किया, लो ब्रेक किया।
हाई इसने ब्रेक नहीं किया, लो ब्रेक किया। अब लो ब्रेक करने के बाद देखिए कैसे ये ट्रेंडिंग आ रहा है,
सर अगर बाई चांस ये इसका हाई और ज्यादा ऊपर होता और लो भी होता तो फिर बंदा तो कंफ्यूज हो जाता कि वो किस साइड जा रही है।
नहीं समझा।
एग्जाम्पल इस, इस इसी कैंडल की थोड़ी सी शेडो या विक बहुत बड़ी होती है नेक्स्ट कैंडल की, इस इस हाँ जिसमें एंट्री होनी थी कि वो हाई की तरफ गया पहले और फिर एकदम से लो की तरफ आ गया, अब क्या करूं?
इसकी हाँ नहीं, हाई की तरफ गया तो क्या हो गया, हमारा हमारा मेन मकसद क्या था, हमारी एंट्री कहाँ हो गई, हो गई।
एंट्री करना, हाई पे हो गई,
अब नीचे आया तो हमारा सेल होगा, सिंपल सिंपल, सीधा सीधी बात, इसमें कुछ दिमाग में वो रखना नहीं है।
एसएल होगा सीधा सीधा।
अब हाई गया तो हम एंट्री ले लिया वहां पे, अब हमें थोड़ा पता कि हाई जाके वो एसएल करने वाला है, हमें तो एंट्री लेनी है ना, पहले पहले एंट्री लेंगे तो ही तो एसएल करेगा या टारगेट देगा।
हम्म तो अभी फिलहाल के लिए जो हुआ वो देखते हैं कि अभी इसने लो को ब्रेक कर दिया
लो को ब्रेक कर दिया। अब लो को ब्रेक करने के बाद यहाँ पे जो आपको ट्रेंडिंग मूव मिलना था वो मिल गया। हम निकलेंगे कब, क्या मैंने बताया था, एक ग्रीन कैंडल बनेगी तब।
ग्रीन कैंडल पे। वैसे तो मैं कहूंगा तीन बजे निकल जाएंगे, तो तीन बजे का मूव आते ही आता है।
वो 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 लोगों का एक अपना वो थोड़ा सा देखो एक्सपीरियंस भी तो काम करेगा ना, तो वो आपको कहाँ पे निकलना वो, लेकिन मेरा यहाँ पे एक, एक फंडा यही है कि मैं यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनती है तो ही निकलता हूँ।
हाँ आप ग्रीन कैंडल पे निकलते, बट अगर मैं इस पे होता तो मैं 258 पे निकल जाता, क्योंकि तीन बजे तो शार्प मूव आता है।
ओके, मतलब अब हो सकता है वो नीचे के साइड आ जाए।
वो आ सकता है नीचे की साइड, उसकी भी कुछ है जो हम हम बैक टेस्टिंग कर रहे हैं कुछ चीजों पे, वो भी शेयर कर देंगे।
अब ओके, बिल्कुल बिल्कुल, मतलब
बट ये है कि इस मूव में मतलब अगर मैं होता तो 258 पे निकलता, आप ग्रीन कैंडल पे निकलते, और अगर वो रेड बनती तो आपको तो मजे आ जाते।
हाँ, और मैं ग्रीन कैंडल, क्योंकि क्योंकि मैं वो ग्रीन कैंडल बना के रखा हूँ। हाँ, रेड बनती तो मैं बना फिर नीचे आता जाता वहाँ पे, दो ही कंडीशन यहाँ पे मैंने बताई,
<laughs> नहीं वो ठीक है, फिर आपका वाला ठीक है स्ट्रैटेजी कि ग्रीन पे निकल जाओ।
ग्रीन पे निकल जाए बस सीधे सीधे।
हाँ।
तो देखिए यहाँ पे कब नहीं करना है, देखिए कब करना है ये तो ये तो क्लियर हो गया कि कब करना है हमें, कब नहीं करना है ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये जानना बहुत जरूरी है। अब यहाँ पे ध्यान देखिएगा, जैसे ये कैंडल बनी हुई है हमारी जो 220 वाली कैंडल है वो ये कैंडल है, ठीक है।
हम्म।
अगर ये कैंडल देखिए यहाँ पे ये एक रेंज बनी हुई है, ठीक है, ये एक रेंज बनी हुई है, तो इसको 220 को मैं इस कैंडल पे नहीं करके इस कैंडल पे करने वाला हूँ, क्योंकि ये जो चार पांच कैंडलों का जो सपोर्ट है ना, इसको ये ब्रेक कर देगा तब मैं करूंगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब इसी को ऊपर जाते वक्त मैं यहाँ पे नहीं इसको बाइंग कर रहा हूँ, क्योंकि ये ऑलरेडी डे हाई पे चल रहा है, तो मैं यहाँ पे इसको अप्लाई नहीं करने वाला हूँ इसके ऊपर, या इसके ऊपर मैं इसको अप्लाई नहीं करने वाला हूँ। 220 को मैं यहाँ पे अप्लाई नहीं करूंगा। नीचे के लिए मेरे पास रीजन है कि नीचे आएगा तो मैं इसको अप्लाई कर दूंगा, क्योंकि एक रेंज बनी हुई है और 220 के बाद जैसे कि मैंने बताया कि एक ट्रेंड हमें मिलता है, तो ऑलरेडी ऊपर का ट्रेंड तो चल ही रहा था, तो अगर अपोजिट डायरेक्शन का ट्रेंड मिलता है तो वो ज्यादा अच्छा मूव करता है।
राइट।
कभी भी अपोजिट डायरेक्शन वाला ट्रेंड मिल रहा है तो वो अच्छा मूव करेगा, लेकिन कभी भी रेंज में होगा तो मत ट्रेड नहीं करना। अगर इस रेंज में बन गई और इसी रेंज में ब्रेक कर रहा है अपोजिट डायरेक्शन में, मान, मान लीजिए ट्रेंड अप है, इस ट्रेंड को अपोजिट डायरेक्शन में ब्रेक करेगा तो मूव अच्छा मिलेगा। अगर उसी के साथ में जा रहा तो ये मूव आपका सस्टेन नहीं करता ज्यादा देर तक।
राइट।
तो अपोजिट डायरेक्शन वाला मूव कभी भी अच्छा होगा जो 220 में हम करते हैं। तो रेंज के बाद में अगर फ्री में बनते जा रहा है, ऐसे कैंडल बन गई बनते हुए जा रहा है, तो जिस साइड में बनेगा उसी साइड में कर देंगे।
राइट।
रेंज को खाली ध्यान में रखना, जब भी रेंज बनेगी ये तब।
सो सर इसके अंदर आ, और कुछ लिमिटेशंस जो आप बताना चाहेंगे स्ट्रैटेजी के अपने?
नहीं नहीं, बिल्कुल क्लियर कट है, इसमें ज्यादा कुछ लिमिट नहीं रखना है, बस क्लियर है इसमें।
क्लियर कट है। ओके, सो आई होप आप लोगों को आज ये स्ट्रैटेजी बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर तरीके से समझ आ गई होगी। एंड जैसे मैं बोलता हूँ कि आपको जो वैल्यू मिल रही है ना, इसे प्लीज शेयर कीजिए, जिससे वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन, देखो हमारा मोटिव है आप लोगों के साथ जो इन्फॉर्मेशन नॉलेजेबल है, जो आपके काम की है, जिस पे आप एक्शंस ले सकते हो, वो शेयर करना।
और ये इन्फॉर्मेशन सिर्फ अपने तक मत रखिए, इसे शेयर कीजिए एंड इस प्लेलिस्ट को अभी भी आप शेयर कर सकते हैं, जिससे सर का जो टाइम है और हमारे एफर्ट्स हैं ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे। So share this video, share this playlist and we will see you in the next video. Till the time you can subscribe this channel, click on the bell icon and.